Trial की एक और अपडेट के साथ मैं आप सभी के बीच में हाजिर हूं। आज का जो वीडियो होने वाला है वो Haryana cricket association के खिलाड़ियों के लिए होने वाला है कि आप कैसे ट्रायल दे सकते हैं। बेसिकली हम तीन टॉपिक्स पे बात करेंगे। डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या होंगे, ट्रायल में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको देने होंगे, फॉर्म भरते समय आपको डॉक्यूमेंट क्या देने होंगे, अगर कोई अदर डिस्ट्रिक्ट का या अदर स्टेट का खिलाड़ी हरियाणा में रह रहा है तो कैसे हरियाणा से खेलेगा, उसके बारे में बात करेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा, बशर्ते आपको वीडियो देखनी होगी पूरी। जैसा कि मैं पहले ही वीडियो में कह चुका हूं कि सभी स्टेटों में ट्रायल के फॉर्म और ट्रायल की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई है। तो हरियाणा से अगर आपको खेलना है तो रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस क्या होगी उसके बारे में पहले डॉक्यूमेंट के बारे में बात कर लेते हैं। अगर डॉक्यूमेंट की बात करें तो सबसे पहले आपको, अगर आप वहाँ स्कूल में पढ़ते हैं, जैसा कि मैं पहले भी वीडियो में कह चुका हूं कि आपको कहीं भी ट्रायल देना है, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, तो सबसे पहले आपको डिजिटल बर्थ सर्टिफिकेट देना पड़ेगा या एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिखाना पड़ेगा, जिसमें बोनाफाइड, एम्प्लॉय सर्टिफिकेट। इसमें अगर आप ट्रायल देना चाहते हैं इस साल का, अगर आप ट्रायल देना यानी सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस की अगर हम बात करें तो आपका जो बोनाफाइड बनेगा या, या रूम एग्रीमेंट जो भी होगा वो आपका एक नौ दो हज़ार बाईस का होना चाहिए। उसी के बेसिस पे आपको यहाँ पे ट्रायल देने का मौका मिलेगा और रजिस्ट्रेशन होगा। और आपको मार्कशीट जो देनी होगी वो दो हज़ार बाईस तेईस की और तेईस चौबीस की आपको मार्कशीट देनी होगी, जिसमें आपके प्रिंसिपल के साइन होने चाहिए और बोनाफाइड सर्टिफिकेट प्रिंसिपल के लेटर हेड पे होना चाहिए, जो स्कूल का लेटर हेड होता है उसी के माध्यम से, जिसमें admission number, date of birth, school college का रिकॉर्ड और जो जिस क्लास में आप पढ़ रहे हैं यानी एकेडमिक स्टडी के बारे में उसमें करंटली मेंशन होना चाहिए। अगर आप एम्प्लॉय हैं तो आपको एम्प्लॉय सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कम से कम ग्यारह महीने का, और जिसकी शुरुआत होगी सितंबर दो हज़ार बाईस से। इसके साथ ही बैंक स्टेटमेंट देना पड़ेगा जो एक नौ दो हज़ार बाईस से आज तक का होना चाहिए, और सैलरी स्लिप भी आपको देनी पड़ेगी। ये सारा इंस्टीट्यूशन के लेटर हेड पे होगा, ये आपको देना पड़ेगा। अगर आप रेजिडेंस प्रूफ दिखाना चाहते हो, रेजिडेंस प्रूफ पे आप पासपोर्ट की फोटोकॉपी लगा सकते हैं, voter I D card, Aadhaar card. ये डॉक्यूमेंट अगर आपको इशू डेट की बात करें ये दो हज़ार बाईस यानी एक नौ दो हज़ार बाईस के पहले का होना चाहिए। अगर इसके बाद का है तो आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको शो करने पड़ेंगे। अब बात करते हैं आपको जो रजिस्ट्रेशन हो रहा है वो किस हिसाब से रजिस्ट्रेशन हो रहा है। ये जो रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं ये डिस्ट्रिक्ट के रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, जिसकी जानकारी Haryana cricket association की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी। बहुत ही सिंपल सा फॉर्म है, कोई इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी खिलाड़ी इजीली इसको भर सकता है। इस बार haryana cricket association ने अपनी रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस ऑनलाइन शुरू कर दी है, जिसके माध्यम से आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन में आपकी बेसिक डिटेल ले ली जाएगी, जैसे आपका नाम, आपका gender, date of birth, mobile number, email I D, cricket skill, cricket role, batting style, bowling style, address, district का नाम और किस डिस्ट्रिक्ट से आप या किस गांव से बिलोंग करते हैं उसके बारे में आपको डिटेल भरनी पड़ेगी। सभी डिटेल आपको बहुत ही ध्यान ध्यान से भरनी है, कोई भी डिटेल आपकी गलत नहीं होनी चाहिए। अगर गलत होगी तो आपको फॉर्म भरने में दिक्कत आएगी। दूसरी बात, अगर आपने गलती से वो गल, गलती कर दी है तो जब आप ट्रायल में जाएंगे तो ट्रायल की इंफॉर्मेशन आपको नहीं प्रोवाइड की जाएगी। बेसिकली ये रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन इसलिए किया गया है ताकि इजीली आपका जो डाटा है वो वेबसाइट में मेंशन होगा और जब वेबसाइट में मेंशन होगा तो district cricket association या haryana cricket association easily इसको एक्सेस कर पाएगा और सीधे आपको जानकारी प्रोवाइड कराएगा। तो सिंपल सी बात है, आप ऐसे नंबर को दीजिए जिसमें आपका व्हाट्सएप चलता हो या अब वो आपके पास रहता हो, जिससे आपके पास अगर फ़ोन भी आता है या मैसेज आता है तो आप इजीली इसको एक्सेस कर पाएंगे। अगर फीस की बात करें तो फीस की डिटेल इसमें मेंशन नहीं की गई है, जिसके बारे में हो सकता है आपको बाद में जानकारी हो। आपको फॉर्म भरते समय ये ध्यान रखना है कि अपने फॉर्म का प्रिंट आउट जरूर अपने पास रख लेना है और उसकी तीन चार कॉपी करा लेना है। जब भी आप ट्रायल में जाएंगे या फॉर्म के माध्यम से आपके पास फोन आएगा तो ये फॉर्म आपको लेके जाना पड़ेगा। एक कॉपी आप लेके जाएं और वहां जाके जमा कर दें और एक कॉपी अपने पास हमेशा रखे रहें ताकि आपने ट्रायल में क्या क्या डिटेल डाली है आपको हमेशा के लिए याद रहे। फीस के बारे में अभी कोई डिटेल नहीं दी गई है, हो सकता है ट्रायल के समय आपसे फीस कलेक्ट की जाए, लेकिन जब भी एसोसिएशन का कोई ट्रायल होता है तो बहुत ही कम फीस लगती है, लगभग चार सौ पाँच सौ के आसपास फीस फीस होती है, इससे ज़्यादा कभी फीस ली नहीं जाती। हाँ, जहाँ पे क्लब के मैचेस वगैरह होते हैं तो वो अपनी सहूलियत के हिसाब से, जैसे वो अगर आपको दो फॉर्मेट खिलाते हैं तो उसके हिसाब से कम ज़्यादा हो सकती है। इसके बारे में मैं हंड्रेड परसेंट श्योर होकर नहीं बता सकता हूँ क्योंकि हर स्टेट में इसकी प्रोसेस अलग है। हरियाणा में भी पहले आपका ट्रायल होगा डिस्ट्रिक्ट पे, डिस्ट्रिक्ट के बाद आपकी टीम बनेगी जो मैचेस खेलेगी। अब वो इंटर डिस्ट्रिक्ट मैचेस भी हो सकते हैं या डिस्ट्रिक्ट में मैचेस भी हो सकते हैं, लेकिन पहले आपका ट्रायल ही होगा। अब ट्रायल कैसे होगा ये कराना हरियाणा के ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको ये ऑनलाइन प्रक्रिया में रजिस्ट्रेशन जरूर कर लेना है, जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन करा लें क्योंकि ना तो इसमें डेट का मेंशन किया हुआ है और ना ही फीस का मेंशन किया हुआ है। तो फॉर्म कब तक ओपन रहेंगे इसके बारे में कोई भी आप ही आपको नहीं बता सकता। अगर आपको कोई दिक्कत आए तो जैसे ही आप फॉर्म डाउनलोड करेंगे या वेबसाइट पे जाएंगे तो नीचे एक नंबर लिखा हुआ है, उस नंबर पे आप कॉल करके अपनी सारी जानकारी ले सकते हैं या एड्रेस पे जाके कांटेक्ट कर सकते हैं, अपनी डिस्ट्रिक्ट की डिटेल निकल सकते हैं। और अगर डिस्ट्रिक्ट अब आपको नहीं पता कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो तो उसका ऑप्शन आपको वेबसाइट में दिया हुआ है, लेकिन आपको district cricket association के बारे में पता करना है तो वो भी उस नंबर के माध्यम से आप पता कर सकते हो, क्योंकि आमतौर पे district cricket association के ऑफिस के बारे में वेबसाइट में मेंशन नहीं होता है, तो ये आपको जानकारी स्वयं निकालनी पड़ेगी। और ट्रायल के लिए आपको तैयार रहिए, क्योंकि ये जो फॉर्म भराए जा रहे हैं कभी भी ट्रायल्स हो सकते हैं। इसके बारे में अभी पक्के तौर पे नहीं कह सकते। लोकसभा के चुनाव है, हो सकता है लोकसभा के चुनाव के बाद कभी भी हो जाए या उसके पहले भी हो जाए या साथ में चलते रहे, क्योंकि लोकसभा के चुनाव कई चरणों में होते हैं। तो आपके स्टेट में कब पड़ना है उसके ऊपर ज़्यादा डिपेंड करेगा। ये ट्रायल बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों के लिए है, सभी एज ग्रुप के लिए है। आप चाहे रणजी ट्रॉफी का ट्रायल, आप under fourteen, sixteen, nineteen, twenty three, open age group या रणजी ट्रॉफी, किसी भी एज ग्रुप के लिए आप टारगेट कर रहे हो या किसी भी ट्रॉफी के लिए आपको टारगेट टारगेट आप कर रहे हो, सभी के लिए ट्रायल है। बहुत ही अच्छा ट्रायल होगा क्योंकि district cricket association इसको अच्छे से कराएगा, क्योंकि स्टेट एसोसिएशन की खास इसमें नज़र रहेगी। तो ये था ट्रायल के बारे में जानकारी। अब डॉक्यूमेंट की भी बारे में मैंने बता दिया, सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है। अब जैसे ही कोई ट्रायल की अपडेट आएगी तो मैं आपके सामने हाजिर हो जाऊंगा। उससे पहले चैनल में जितने भी वीडियो हैं आप चाहे तो देख सकते हैं, कैसे ट्रायल होता है, कैसे कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, इन सब के बारे में मैंने डिटेल वीडियो बना के रखा है। और हरियाणा में कैसे मैचेस होते हैं, कैसे ट्रायल होते हैं, उसके बारे में भी चैनल में ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड है, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं। अगर आप चैनल में नए हैं, चैनल का बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे मेरे चैनल में जब भी कोई वीडियो अपलोड होगा सबसे पहले आपके पास खबर जाएगी और आप समय से ट्रायल दे पाएंगे। क्योंकि ट्रायल में जब डेट आती है या फॉर्म आते हैं बहुत जल्दी अपडेट नहीं मिलती है, और अधिकतर खिलाड़ी क्या करते हैं कि वो टाइम पे एक्टिव नहीं होते, जब फॉर्म की लास्ट डेट निकल जाती है तब वो एक्टिव होते हैं, तो दिक्कत होती है। तो आपको नोटिफिकेशन बेल ऑन करके रखनी है मेरे चैनल की, ताकि आपको अपडेट मिलती रहे और आप इजीली से ट्रायल दें और आप सेलेक्ट हो पाए। इसी तरह बाकी के स्टेट के खिलाड़ियों को भी मैं ये बताना चाहूँगा कि जल्दी सभी स्टेटों में ट्रायल के फॉर्म ट्रायल शुरू होने वाले हैं, तो आप बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए लगातार वीडियो। मैं कोशिश करता हूं ताकि आपको जल्द से जल्द इन्फॉर्मेशन मिल जाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें, खासकर उन खिलाड़ियों के साथ जिनको ट्रायल की खबर नहीं मिल पाती है। मिलते हैं किसी और वीडियो में।